हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? एग्ज़ाम की तैयारी चल रही होगी, सबको एग्ज़ाम में ज़रूरत पड़ती है हेल्प की। जो बच्चे काफ़ी तेज़ होते हैं वो भी कंफ्यूज हो जाते हैं एग्ज़ाम के समय। काफ़ी प्रैक्टिस करना होता है ताकि कुछ भी हम ना भूलें एग्ज़ाम में, उसके लिए हम लोग बार बार रिवीजन करते हैं। तो चलिए आज हम देखते हैं circle के बारे में आपको बताएंगे। मेंसुरेशन में एक पार्ट होता है circle. Circle होता क्या है और circle में क्या-क्या जानना जरूरी है ये हम आपको बताएंगे आज। Circle, ये बन गया आपका circle. Circle में बीच में एक पॉइंट होता है और ये एक गोल सा जो चीज़ आपको दिख रहा है ये हो गया आपका circle. अगर आप ये कंपास से बनाएंगे तो यहाँ रख के इसको चारों तरफ एक खींचते हैं तो ये circle बन गया। और इस तरह से अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो गई, ये अगर ये पॉइंट से बीचों बीच जो लाइन जा रहा है इसको हम लोग बोलते हैं डायमीटर। और ये पॉइंट से लेके ये यहाँ तक की दूरी का घेरा जो बन गया आपका ये circle में, इसको बोलते हैं रेडियस। ठीक है, अब हमको क्या करना है कि ये आपने डायमीटर देखा और रेडियस देखा। अब circle में दो ही क्वेश्चन आता है रिलेटेड, दो फॉर्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, circumference, circumference और दूसरा एरिया। Circumference का फॉर्मूला होता है एक, जिसके तरह जिससे हम निकालते हैं टू पाई आर। Circumference होता क्या है? Circumference होता है ए circle का घेरा, बाउंड्री, जिसको आप बाउंड्री बोलते हैं। मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमको निकालना है तो हम एक बाउंड्री का दूरी निकालेंगे, ये हो गया circumference. और इसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर। टू पाई आर में पाई का वैल्यू होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन और अगर आप इसको डेसिमल में निकालेंगे तो थ्री पॉइंट वन फोर होता है। और रेडियस तो आपने देखा कि मैंने रेडियस क्या बताया, अगर रेडियस का वैल्यू दिया रहेगा तो ये रेडियस हो गया। ठीक है, रेडियस हमारे पास दिया रहेगा कि रेडियस मान लीजिए पाँच सेंटीमीटर है, चार सेंटीमीटर है, जो भी है पाँच मीटर है, तो अब हम उससे circumference निकाल लेंगे। अब हो गया area of circle. अब निकालना है दूसरा चीज है एरिया, circle का एरिया। Circle का एरिया मतलब इसके अंदर का पार्ट, circle के अंदर का पार्ट का निकालना है, उसको हम लोग बोलते हैं एरिया। एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर।
पाई का तो वैल्यू आपने जाना कि इसमें भी पाई का वैल्यू होगा twenty two is equal to twenty by twenty two by seven, और अगर डेसिमल में कर देते हैं तो ये थ्री पॉइंट वन फोर होता है। कहीं कहीं आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा कि इसको यूज करना है, कभी कभी दिया रहेगा कि इसको यूज करना है। तो आपके क्वेश्चन में ये पाई का वैल्यू दिया रहेगा और रेडियस का वैल्यू दिया रहेगा, तो आप circumference निकाल पाएंगे और एरिया भी निकाल पाएंगे। तो बस circle में अगर इतना अगर कोई बच्चे अगर ध्यान में रखते हैं तो हम लोग इसको, इसके थ्रू क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, क्वेश्चन का आंसर निकाल दे, जो भी क्वेश्चन होगा। अगर इतना तो ध्यान में पहले रखना होगा, जो कि मैंने circle के बारे में आपको बताया। तो अगर इस तरह से आपको वीडियो समझ में आया होगा, circle के बारे में किसी भी तरह का सॉल्यूशन मैं आगे दूंगी, और ये तो बेसिक था, इसको आपको समझना ज़रूरी है। और चलिए वीडियो को देखेंगे, पूरा वीडियो देखेंगे तभी समझ में आएगा, और लाइक करें।